हेलो फ्रेंट नमस्कार मेरे चैनल जैवाला जी में आपका स्वागत है अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज कर लेजे और बेल आइकन दबाना बिलकुल मत मुलिएगा ताके मेरे वीडियो का नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके आज हम बनाएंगे कानाजी के लिए बुल्लेंड ड्रेस ये देखे इसके साथ के हम ड्रेस बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं ये मैंने 12 नमबर का क्रोशिया लिया है सबसे पहले हम 14 चैन बनाएंगे 14 चैन बनाने के बाद चौथी चैन के अंदर ड्रेस बनाएंगे आप फिर से अगली चैन के अंदर एक ड्रेस बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लेट कर लेंगे तो चलिए राउंड कम्प्लीट कर लेते हैं यह दिखिए हमारा राउंड कम्प्लीट हो गया है और दो चैन बनाके हमने इसे टर्न कर लिया है अब हमें एक चैन के अंदर दो डबल क्रोशिया बनानी है यह दिखिए दो चैन का हमें एक डबल क्रोशिया मानेंगे और इसी चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे एक चैन के अंदर एक दो डबल ग्रोश यह इसी तरह से फूरा रांड कम्प्लेट कर लेंगे यह देखे यह हमारा रांड कम्प्लेट हो गया है और यह हमारे चोविस डबल ग्रोश यह हो गया है दो चैन बनाएंगे और टर्न करेंगे अब फ्रंट के लिए हमें चार डबल ग्रोश यह बनाने है एक चैन के अंदर एक डबल ग्रोश यह बनाते हैं यह दिखे हमारे 4 डबल क्रोशिय हो गए अब हमें 4 चैन स्किप करनी है 1, 2, 3, 4, 5 चैन के अंदर हम डबल क्रोशिय बनाएंगे अब बैक के लिए हमें 8 डबल क्रोशिय बनानी है एक चैन के अंदर 1 डबल क्रोशिय यह दिखे 2, 4, 6 और 8 डबल क्रोशिय हो गए है अब हम 4 चैन स्किप करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 चैन के अंदर बनाएंगे डबल क्रोशिय अब फ्रन्ट के लिए फिर से हमें 4 डबल क्रोशिय बनानी है एक चैन के अंदर एक बनाते हुए अब यहां से हाफ डबल क्रोशिय बनाएंगे आपके कानाजी की technology कामर अगर लंबी है तो आप पुरा डबल क्रोशिय बनाएं मेरे कानाजी की कमर छोटी है इसलिए मैं हाफ डबल क्रोशिय बनाऊंगे एक चैन के अंदर एक हाफ डबल क्रोशिय बनाते हैं complete करेंगे यह दिखे हमारा राउंड कंप्लेट हो गया है अब हम इसे स्लिप स्टिच से डाइज करेंगे जहां पर हमने दो चैन बनाई थी यहां पर स्लिप स्टिच से डाइज कर लेंगे और तीन चैन बनाएंगे इसी चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे तो यह हमारे दो डबल क्रोशिया हो गया एक चैन के अंदर अब हमें सारी चैन के अंदर दो दो डबल क्रोशिया बनाने है यह देखिए एक चैन के अंदर दो दो डबल कुरोशिया बनाते भी रांड कम्प्लीट करेंगे यह देखिए हमारा रांड कम्प्लीट हो गया है इसे हम यह जो हमने शुरू में तीन चैन बनाई थी यहां पर स्लिप सी चैन राज कर लेंगे और फिर से तीन चैन बनाएंगे अब एक चैन के उपर एक डबल कुरोशिया बनाएंगे चाट डबल कुरोशिया होने के बाद एक चैन के अंदर दो डबल कुरोशिया बनाएंगे यह देखे पांच डबल क्रोशिय हो गए है अब हमें साथ चैन बनानी है एक, दो, तेन, चार, पांच, छे और साथ साथ चैन बनाने के बाद, इसे हम यह जो दो धागी है यह दिखे यहाँ पर इस चैन को अटैच कर लेंगे slip stitch से और फिर से इसी चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे अब फिर से हमें एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाना है यह देखें एक, तो, तीन, चार, पाँच और छे छे डबल क्रोशिया के बाद साथ चैन और इसे फिर से यहां बेरिटाइज कर लेंगी स्लिप स्टिक से यह देखें इसे चैन के अंदर फिर से दो डबल क्रोशिया बना देगे और फिर से एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया इसे दो डबल क्रोशिया होने के बाद फिर से साथ चैन और यहां पर अटैज करेंगे फिर से हम छे डबल क्रोशिया बनाएंगे 6 डबल क्रोशिया के बाद फिर से साथ चैन बनाएंगे और इसे यहां पर अटैज कर लेंगे slip stitch से और इसी चैन के अंदर फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे इसी तरह से हमें 6-6 डबल क्रोशिया के बाद यह लूप बनाने हैं तो चलिए बना यह देखिए यह हमने लूप बना लिए हैं और लास्ट में हम जहां पर तीन चैन बनाएंगे वहां पर इसे अटैज कर लेंगे slip stitch से और फिर से तीन चैन बनाएंगे और आप फिर एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाते हुए जा हम लगे कि हमारे घीर ठाइट हो रहा है तो हमी वहां पर एक के अंदर दो बना लेने हैं इस लूप और इस लूप के बीज में एक हमिं यहां पर बढालेना और एक यहां पर बढालेना तो हमारा घीर नॉर्मल रहेगा अब यहाँ पे हम एक चैन के अंदर दो डबल क्रोशिय बना लेंगे और अब हमें यहाँ पे यह दिखी इस चैन के अंदर एक डबल क्रोशिय बनाना है और साथ चैन बनानी है और यहाँ पे अटैज कर देंगे और अब इसके अंदर से दीखें यह जो हमारी जगे है इसके अंदर से यहाँ पर यहाँ पर हमें डबल क्रोशिया बनाना है और यहाँ पर अगली चैन के अंदर दो डबल क्रोशिया फिर एक चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाते हुए अब फिर से हमें इस चैन के अंदर एक डबल क्रोशिया और बनाना है और अब इस पास वाली चैन के अंदर हमें फिर से लूप बनाना है अब देखिए लूप के नीचे से फिर से इसके अंदर से यहां पर डबल क्रोशिया बनाना है और अब इस पास वाली चैन के अंदर दो डबल क्रोशिया इसी तरह से हम पूरा राउंड कंप्लेट करेंगे और यह दिखिए इस बार हमने यह लूप यहां पर बनाया था और इसके पास वाली डबल क्रोशिया के उपर बनाया था यह दिखिए यहां पर लूप वहला लूप हमें यहां पर बनाया था और इस बार हमें लूप हमें यहां पर बनाना है इस डबल क्रोशिया के अंदर यहां से आएंगे तो इधर नी बनाना है इस साइड बनाना है अगले राउंड के अंदर और उससे आगे वाले राउंड में फिर से इधर यहाँ पर एक बार इधर और एक बार इधर ऐसे करके हमें लूप बनाने हैं और आपको जितना बड़ा गहरा जाईए आप उतने राउंड कंप्लिक कर लीजिए चलिए यह दिखी हमारे खी रवन के त्यार हो गया है अब इसे हम यहाँ पर स्लेप स्टीच से अटाइज कर लेंगे और धागा कट कर लेंगे अब इसके अंदर हम यह वाली फलियां बनाएंगे जो हमने लूप बनाए थे अब बनाएंगे यह देखे यहाँ से हम थागा टाइज करेंगे अब यह हमने लूप बनाए था इसके अंदर यह देखे यहाँ से डबल क्रोशिया बनाना है अब बनाएंगे अब बनाएंगे अब बनाएंगे नो डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर दो चैन बनाएंगे यह देखे दो चैन बनाने के बाद फिर से हम यहाँ पर नो डबल क्रोशिया बनाने हैं अब बनाएंगे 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 यह देखिए यह हमारे नोर डबल क्रोश्या हो गए है अब इसको हमें यहां पर जांसे हमने शुरू किया था यहीं पर स्लिफ स्टेश से डाइज करेंगे यह देखिए यह देखिए हमारी एक पती बन गई है अब इस धागे को हम यहां से निकाल लेंगे यहां से स्लिफ स्टेश ले अटाइज करेंगे और यहां पर यहां पर याएंगे यह दागा स्लिफ स्टेश से लेके आएंगे और यह देखिए अब हमें फिर से इस लूप के अंदर नौबा डबल क्रोशिया बनाना है नौबा डबल क्रोशिया बनाएंगे यह देखिए मारे नौबा डबल क्रोशिया हो गया है अब हमें दो चैन बनानी है और इस साइड फिर से नौबा डबल क्रोशिया बनाएंगे यह देखिए नौट डबल क्रोशिया हो गया है अब फिर से हमें इसे यहां पर जॉइन करना है से लेप्ष्टिटी यह देखिए यह की कि यहां पिछे से हमें इसे डालेंगे क्रोशिया कर और यहां से यह बला लूग पिछे लेकर जाएंगे यह बहुत है और इस लोग को हम यहां लेके जाएंगे इस लोग के अंदर यह देखें यहां से डालेंगे इस तरह से और फिर से हमें यही सेम पैटर्न बनाना है यहां तक तो चलिए बना लेते हैं यह देखें यह हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया है इसी तरह से सेम पैटर्न से हम यहां और यहां यहां यह गाजरी कलर की पतियां बनाएंगे और यहां पर हम वाइट कलर की एक दो और तीन वाइट कलर की बनाएंगे और तीन गाजरी कलर की बनाएंगे तो चलिए बना लेते हैं यह देखिए हमारी ड्रेस बन के त्यार हो गई है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए थैंक्यू फर वाचिंग